पनीर खाना तो हर किसी को पसंद होता है स्वाद में टेस्ट होने के साथ यह सहत के लिए बहुत अच्छा होता है लेकिन आप जानते हैं कि रोजाना कच्छा पनीर खाने से आपकी कैई बेमारियां दूर हो जाती हैं रोटीन, वसा, कैल्सिम, परोटीन, फासपुरस, होल्ट और कैई, न्यूट्रिशन से भरपूर पनीर का सेवन ना सिर्फ सुगर को कंट्रोल में रखता है बल्कि इसमें मानसिक तवाब भी दूर होता है तो चलिए जानते हैं कि पनीर खाने से आपको क्या फायदे होते हैं दोस्तों कच्चा पनीर का सेवन नास्ते और लेंच करने से एक गंटा पहले करें एक साइज के कुछ गंटे बाद भी पनीर का सेवन फायदेमन होता है इसके अलावा रात को सोने से एक गंटा पहले भी पनीर का सेवन करें क्योंकि सोते समय सरीर को खाना डाट है करने के लिए प्रोटीन की सबसे ज़्यादा ज़रूत होती है और इसमें भरपूर प्रोटीन होता है तोस्तों कच्चा पनीर में केल्सिम और फासपॉर्स होता है इसलिए रोजना इसका सेवन हड्यों को मजबुद बनाने के साथ ही यह हमारे जोडों के दर्द से विहरा मिलता है फाइवर की कमी होने पर आपको कमजोरी जैसी समस्या का सामना करना पड़ता है कच्चा पनीर खाने से आपके सरीद में फाइवर की कमी पूरी होती है कच्चा पनीर खाने से आपका पाचन तंत्र दुरुस्त रहता है जिससे आप पेट से जुड़ी समस्यां से बचे रहते हैं कच्चे पनीर में ओमेगा थ्री फैटी एसिड पाया जाता है जो की डायवेटिक पेसेंट के लिए बहुत फायदमन्द होता है रोजाना इसका सेवन करने से आपकी सुगर कंट्रोल मरहता है दिन भर काम करने के बाद सरीर में ठकावट होना तो आम बात है लेकिन 50 ग्राम या 100 ग्राम कच्चा पनीर खाने से आपकी सारी ठकावट दूर हो जाती है यह अपनी डायट की अनुसार आप ले सकते हैं दोस्तो इसमें प्रोटीन के साथ साथ इसमें कई पोस्त तत्वर पाए जाते हैं इसलिए रोज़ाना कच्चा पनीर खाने से आपके सरीर की कमजोरी दूर होती है प्रोटीन और केलसम के अलावा कच्चा पनीर में लीनो लाइक एसिड भी पाया जाता है इसे सरीर में फैट, बर्निंग, प्रैसस तेज होता है जिससे आपका वज़न कम करने में भी मर्द मिलती है इसलिए अपने डाइट में कच्चा पनीर जरूर सामल करें आपको जानकर हैरानी होगी लेकिन कच्चा पनीर खाने से यह कैंसर के खतरे को कम करता है हो जाने कच्चा पनीर खाने से सरीर में कैंसर सेल्स की गरत रुक जाती है जिससे आप इसके खतरे से बच सकते हैं दोस्तो किरोटिन और केलसम होने के कारण इसका सेबन दातों को मज़ूद बनाने के अलावा आप दातों से खोन आना दातों के दर्द से भी बचा जा सकता है इसका सेबन दहुनियों में होने वाली रुकावट को भी रोगता है जिससे दिल की कई बीमारियों का खतरा कम हो जाता है इसके अलावा इसे सरीर का कलिस्टरॉल लेवर भी कंट्रोल में रहता है